Hello students, welcome again to learn with dhritiman. तो आज हम करने वाले हैं राज्य सरकार का टॉपिक, आपकी polity का क्लास टेंथ का थर्ड चैप्टर। ये आपका अंतिम चैप्टर होगा polity का और इसके साथ ही polity आपकी समाप्त हो जाएगी। आज हम फर्स्ट पार्ट करेंगे, इसके दो तीन पार्ट और बनेंगे क्योंकि राज्य सरकार अपने आप में बहुत बड़ा जो विषय है, क्योंकि राज्य सरकार के हम अंदर पढ़ेंगे विधानसभा, विधान परिषद, राज्यपाल और उच्च न्यायालय, मुख्यमंत्री, ये सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं। तो बिल्कुल आप नोट्स बना रहे हैं तो अपना ऐड करते जाइएगा, जो भी लास्ट क्लासेस में छूट गया है या वहां पर नहीं ऐड हुआ है तो यहाँ आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो बिना देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा? संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 168। तो आज हमको एक अनुच्छेद और याद करने को मिला है, अनुच्छेद 168। देखिए अनुच्छेद के बारे में आप है ना बिल्कुल भी टेंशन मत लें, क्योंकि इसके लिए एक सेपरेट वीडियो जो है वो मैं बनाऊंगी, उसमें केवल अनुच्छेद और उसके बारे में वहां क्या वर्णित है ये सब कुछ हम करने वाले हैं और बिल्कुल याद भी करेंगे, ठीक है। तो अनुच्छेद जो है वो यहाँ आप केवल डिटेल देखते जाइए कि किस अनुच्छेद में क्या लिखा गया है। संविधान के अनुच्छेद 168 में है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा। तो यहाँ यदि विधानमंडल की जगह विधानसभा आता तब भी आप यही करते। क्यों करते? क्योंकि हर राज्य में विधानसभा है लेकिन विधान परिषद जरूरी हो ऐसा संभव नहीं है। तो लाइन ये है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा, यह अनुच्छेद 168 में वर्णित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, भारत में कितने राज्यों में द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका है? हमें पता है जब हम केंद्र की बात करते हैं तो वहां भी द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका है, वहीं राज्य में भी है। तो द्विसदनात्मक यानी दो सदन, विधानसभा और विधान परिषद। तो देखिए कौन कौन से राज्य हैं जिनमें विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। तो पहले तो सात राज्य थे, जम्मू कश्मीर जो है वो अब यूटी बन चुका है तो वो इस सारणी में से हट चुका है, ठीक है। तो अब आपको याद रखने हैं दो सदन वाली व्यवस्थापिका हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र, कर्नाटक। ये इसी तरीके से लिखे गए हैं यदि आप मैप जानते हैं तो, क्योंकि उत्तर प्रदेश, बिहार बिल्कुल नजदीक हैं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना ये नजदीक हैं और महाराष्ट्र, कर्नाटक ये नजदीक हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक। तो इस तरीके से जोड़ों से आप याद रखेंगे तो यहाँ विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्य विधानमंडल के कितने अंग हैं? जिस तरीके से केंद्र में संसद के कितने अंग हैं हम जानते हैं, वहां पर राष्ट्रपति हैं, लोकसभा है और राज्यसभा है। उसी तरीके से राज्य विधानमंडल में यहाँ भी तीन अंग हैं, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना है, अब तक हम बहुत बार कर चुके हैं। यदि सदन पूछे जाते हैं तो दो सदन हैं, विधानसभा और विधान परिषद। यदि अंग पूछे जाते हैं केंद्र या राज्य में, तो केंद्र में है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। उसी तरीके से राज्य विधानमंडल में है राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। विधानसभा जो कि निम्न सदन है, प्रधान सदन है, पहला सदन है जो कि भंग हो सकता है, ठीक है, ये हमें पता है। विधान परिषद जो है वो दूसरा सदन है, उच्च सदन है जो कभी भी भंग नहीं होता है और प्रत्येक राज्य में विधान परिषद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, विधान सॉरी संविधान के अनुच्छेद 170, अभी हमने कौन सा देखा था, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ। अब हम देख रहे हैं संविधान का अनुच्छेद 170 के अनुसार राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या और न्यूनतम संख्या कितनी होगी। तो यहाँ अधिकतम और न्यूनतम संख्या पूछी गई है, तो इसका वर्णन हमें मिलता है अनुच्छेद 170 के तहत। तो विधानसभा में जो राज्यों की विधानसभा है उसमें सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 हो सकती है और न्यूनतम 60 हो सकती है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, विधानसभा का सदस्य बनने के लिए उम्र क्या है। यहाँ पूछा है विधानसभा, तो जिस तरीके से लोकसभा का सदस्य बनने के लिए उम्र कम से कम 25 वर्ष, उसी तरीके से राज्यों में विधानसभा का सदस्य बनने के लिए उम्र 25 वर्ष। देखिए केंद्र में जैसे आप लोकसभा याद रख रहे हैं, राज्यसभा याद रख रहे हैं, उसी तरीके से यहाँ पर राज्य में भी आप विधानसभा और विधान परिषद प्रोसेस जो है वो मिलता जुलता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, राज्य विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है। राज्य विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है, तो वही पांच वर्ष होता है जैसे लोकसभा का कार्यकाल होता है, और इसे राज्यपाल की अनुमति से भंग भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्य विधानसभा के दो मुख्य पदाधिकारी कौन होते हैं। देखिए कंपैरिजन जो है वो मैं आपको साथ साथ करवाती जा रही हूँ जिससे याद करने में आसानी होगी। केंद्र में जहां लोकसभा के दो मुख्य पदाधिकारी हमने कौन से देखे थे, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, उसी तरीके से राज्य विधानसभा के दो मुख्य पदाधिकारी हैं, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। ठीक है, अध्यक्ष स्पीकर कहते हैं, उपाध्यक्ष जिसे डिप्टी स्पीकर कहते हैं। अब इन दोनों के यदि त्यागपत्र की बात आती है तो ये दोनों एक दूसरे को ही त्यागपत्र देते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, एक दूसरे को ही त्यागपत्र देंगे और विधानसभा के बहुमत द्वारा स्वीकृत प्रस्ताव से त्यागपत्र तो देते ही हैं, उसी तरीके से विधानसभा यहाँ से ही ये अध्यक्ष चुना जाएगा और यहीं से उपाध्यक्ष चुना जाएगा, जो कि हमने लोकसभा में भी देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, विधानसभा की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है। तो लोकसभा के बैठक की अध्यक्षता कौन करते हैं, स्पीकर करते हैं, अध्यक्ष करते हैं। उसी तरीके से विधानसभा के बैठक की अध्यक्षता कौन करते हैं, अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, विधानसभा में कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह कौन निश्चय करता है? तो कौन निश्चय करेगा ये? यह निश्चय करेंगे अध्यक्ष। ठीक है, याद रखना है कि विधानसभा में कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह कौन निश्चय करेंगे? यह करेंगे अध्यक्ष। यदि अध्यक्ष नहीं है, उनकी अनुपस्थिति से सारे कार्य कौन करेंगे? उपाध्यक्ष करेंगे। ठीक है, याद रखिएगा, डिप्टी स्पीकर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, विधान परिषद के गठन और समाप्ति किस अनुच्छेद में उल्लेखित हैं? देखिए, जहां मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद 168 बताता है कि हर राज्य में एक विधानमंडल होगा, ठीक है, यानी वहां पर विधानसभा तो होगी ही 168 में। वहीं 169, 169 अनुच्छेद जहां विधान परिषद का गठन और समाप्ति उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, किसी राज्य में विधान परिषद बनने के लिए क्या जरूरी है? यहाँ पूछा क्या है कि राज्य, हर राज्य में विधान परिषद नहीं है, तो क्या जरूरी है विधान परिषद वहां पर बनाने के लिए? देखिए ये प्रोसेस है इसका। यदि विधानसभा अपना पूरी सदस्य संख्या के बहुमत से, विधानसभा अपनी पूरी सदस्य संख्या के बहुमत से और जो उपस्थित हैं, जो मतदान देंगे, उन सदस्यों की संख्या के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर देती है। कौन? विधानसभा। तो संसद उस राज्य के लिए विधान परिषद का निर्माण के लिए जो कानून है वो बना सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, राज्य के विधानमंडल का द्वितीय सदन कौन सा है? तो ये तो हमारे बिल्कुल भी जवान पर रट चुका है कि राज्य के विधानमंडल का द्वितीय सदन है विधान परिषद। केंद्र के जहां पर संसद का दूसरा सदन कौन सा है? कौन सा है वो? राज्य, राज्यसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? अभी हमने क्या पढ़ा था थोड़ी देर पहले कि विधानसभा में सदस्यों की अधिकतम और न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है। तो अधिकतम हमने देखा 500 और न्यूनतम देखा हमने, न्यूनतम देखा 60, ठीक है, विधानसभा में। अब विधान परिषद में सदस्यों की संख्या क्या होगी? उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की संख्या की एक तिहाई से तो अधिक नहीं हो सकती, ठीक है। जो 500 हैं विधानसभा के सदस्य, उन संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती और 40 से कम नहीं हो सकती। ये चीज आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन किस प्रक्रिया से किया जाता है? तो विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन एक तो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, ये याद रखना है, और विधानसभा में हम देखते हैं प्रत्यक्ष रूप से। तो विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार, हमने देखा अभी अनुपात एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा।
क्वेश्चन फिफ्टीन, विधान परिषद के कितने सदस्यों का निर्वाचन व कितने सदस्यों का मनोनयन किया जाता है? तो जैसे राज्यसभा में हम देखते हैं कि कितनों का निर्वाचन होता है और कितनों का राष्ट्रपति मनोनयन करते हैं, उसी तरीके से विधान परिषद में पांच बट्टे छह सदस्यों का तो होता है निर्वाचन, ठीक है, और एक बट्टा छह जो शेष बच जाते हैं सदस्य, उन सदस्यों को मनोनीत करते हैं हमारे राज्यपाल उस राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, विधानसभा की सदस्यता के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? विधानसभा के सदस्यों सदस्यता के लिए उम्र होनी चाहिए पच्चीस वर्ष। कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। वहां लोकसभा के सदस्यता के लिए कितनी उम्र पूछी थी? वहां थी, वहां भी पच्चीस वर्ष। और यदि पूछा जाए कि विधान परिषद की सदस्यता के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए, तो हम करेंगे तीस वर्ष, और वहीं राज्यसभा के लिए तीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? यह एक स्थायी सदन होता है, उच्च सदन होता है और कभी भी भंग नहीं होता है, ठीक है, इसीलिए स्थायी है क्योंकि भंग नहीं होता है, और इसका कार्यकाल होता है छह वर्ष का। और वहीं हमने विधानसभा का कार्यकाल देखा था पांच वर्ष का होता है, जो कि निश्चित नहीं होता है क्योंकि समय से पहले वो भंग हो सकता है। राज्यपाल द्वारा इसे समय से पहले भंग किया जा सकता है। किसकी बात कर रहे हैं हम? विधानसभा की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन, किस विधेयक को छोड़कर, किस विधेयक को छोड़कर अन्य विधेयक यानी कि वो साधारण विधेयक राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन में प्रस्तावित किए जा सकते हैं, ठीक है। धन विधेयक हमें पता है सबसे पहले विधानसभा में आता है, लेकिन यहाँ उसको छोड़कर, धन विधेयक को छोड़कर जो सभी साधारण विधेयक होते हैं वो राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन में प्रस्तावित किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन, किसी साधारण विधेयक को विधान परिषद कितने समय तक रोक सकती है? किसी साधारण विधेयक को विधान परिषद कितने समय तक रोक सकती है? तो देखिए, तो यह समय है चार माह तक। देखिए सबसे पहले जो साधारण विधेयक होगा वो मान लीजिए विधानसभा में आया, उसके बाद विधान परिषद में गया, ठीक है, तो विधान परिषद तीन माह तक उसको रोके हुए बैठी है, कोई भी उसने वहां पर कोई मंजूरी नहीं दी है, तो वापस वो विधानसभा में जाता है। फिर विधानसभा की स्वीकृति होने के बाद दोबारा विधान परिषद में जाएगा, जो एक माह तक विधान परिषद के पास रहेगा, चाहे वो मंजूरी दे या ना दे। यदि वह नहीं देती है तो विधान परिषद द्वारा बिना पारित किए ही वह पारित समझा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बात ये समझने की है कि विधान परिषद का हाँ या ना ज्यादा मैटर नहीं करता है। विधानसभा ने यदि किसी प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है साधारण विधेयक को, तो वह पास ही माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, विधानसभा के सदस्य किससे निर, किसके निर्वाचन में भाग लेते हैं? किसके? विधानसभा के सदस्य किसके निर्वाचन में भाग लेते हैं? वो लेते हैं राष्ट्रपति तथा राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में भाग लेते हैं। ठीक है, याद रखना है कि विधानसभा के सदस्य जो हैं वो राष्ट्रपति के निर्वाचन में और राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, राजस्थान में कितने सदनात्मक व्यवस्था है? राजस्थान में कितने सदनात्मक व्यवस्था है? तो हमने जब देखा था कि द्विसदनात्मक व्यवस्था किन किन राज्यों में है, क्या वहां पर वहां पर राजस्थान था? वहां राजस्थान नहीं था। इसका मतलब है कि राजस्थान में एक सदनात्मक व्यवस्था है, विधानसभा। तो ये आज का अंतिम प्रश्न था। यहाँ आपके जो डाउट हैं वो क्लियर हो गए होंगे। जो भी हमने पिछली कक्षाओं में जहाँ मैटर वहाँ थोड़ा-थोड़ा था क्योंकि वो क्लासेस वाइज ही था, तो यहाँ आके आपका पूरा कंप्लीट होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप नोट्स बनाते जाइए, बार-बार इनका रिवीजन करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.